छत्तीसगढ़ में आज पहले चरण का मतदान खत्म हो चुका है। अब दूसरे चरण का मतदान 17 नवंबर को होगा। दूसरे चरण में 70 सीटों के लिए मतदान किया जाएगा। उन्हीं में से एक विधानसभा क्षेत्र है, सीट है वैशाली नगर विधानसभा। वहां से बीजेपी ने इस बार रिकेश सेन को अपना उम्मीदवार बनाया है। इस वक्त मैं एक सभा में हूं, जहां पे सभा में रवि किशन, जो कि भोजपुरी फिल्म के अभिनेता और बीजेपी सांसद, यहां पे आए हुए थे अब से कुछ देर पहले, और उसके बाद रिकेश सेन के समर्थन में लोगों के लिए प्रचार किया, वोट मांगा। रिकेश सेन मेरे साथ में है। रिकेश सेन जी, कैसा समर्थन दिख रहा है? बैकुंठ धाम ये कैंप साध लेंगे?
आज कैंप वन जलेबी चौक से रवि किशन जी के साथ मैंने रोड शो किया। ऐसा लगा पूरा जन सैलाब उमड़ पड़ा है, पूरा विधानसभा बाहर था, फूलों की बरसात, फटाके, आतिशबाजी, ऐसा लग रहा था कि रोड शो नहीं है, विजय जुलूस है। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के प्रति लोगों का प्यार दिख रहा है, लोगों का आशीर्वाद दिख रहा है और सत्रह नवंबर को लोग कमल पे बटन दबाने के लिए उतावले हो रहे हैं।
मुकेश चंद्राकर भी बढ़िया तैयारी कर रहे हैं, हर दिन प्रचार में चल रहे हैं, उसे किस नज़र से देख रहे हैं? क्या उसको टक्कर दे पाएंगे आप?
नहीं, वो बहुत अच्छा प्रचार कर रहे हैं। मेरे को सुनने में आया बत्तीस हज़ार एकड़ मेरी ज़मीन है, कोका जो है पूरा मेरा बसाया हुआ है, मैं बाप दाताओं की ज़मीन है, मैं अरबपति हूँ, खरबपति हूँ, ये प्रचार कर रहे हैं। और हम क्या प्रचार कर रहे हैं? विकास हमारी प्राथमिकताएँ रहेगी, तालाबों का सौंदर्यीकरण होगा, छठ पूजा सूर्यकांड सूर्यकुंड का तालाब बनेगा, हम यहाँ पे कन्या महाविद्यालय बनाएंगे, हमारी विकास की प्राथमिकता है। वो अपनी संपत्ति बताने में लगे हुए हैं।
क्या लगता है कितने वोटों से जीतेंगे यहाँ पे आप?
निश्चित रूप से रवि किशन जी ने मतदाताओं से पूछा कितने से जिताओगे, तो सब ने कहा इक्यावन हज़ार पार से जिताएंगे।
रिकेश जी, ये बताइए, प्रत्यक्ष रूप से जो आपके साथ में है वो तो ठीक है, लेकिन जो अप्रत्यक्ष रूप से आपके साथ नहीं है उनके लिए क्या संदेश और कैसे उनको साधेंगे?
हम्म। नहीं नहीं, मैंने तो कहा कि सकारात्मक दिशा में, सकारात्मक दिशा में मैं राजनीति करना चाहता हूं और जिन लोगों को भी लगता है कि मेरे राजनीति में आने से किसी को नुकसान है तो आपके माध्यम से संदेश देना चाहता हूं कि मैं भारतीय जनता पार्टी का सच्चा सिपाही हूं, संगठन को साथ लेके चलता हूं। बिना संगठन के रिकेश सेन का कोई अस्तित्व नहीं है, भारतीय जनता पार्टी ही मेरी पहचान है। तो निश्चित रूप से हम सबको कंधे से कंधा मिला के कमल खिलाने की बात करनी चाहिए और रिकेश सेन को नहीं देखना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी के कमल निशान को देखना चाहिए।
लेकिन निर्दलीय तो खड़े हो गए बीजेपी को, जेपी यादव और संगीता सा जो बीजेपी में, तो निर्दलीय खड़े, कितना मतलब आपको तो कुछ ना कुछ वो उसका नुकसान होगा।
नहीं, वो वो अब पार्टी के सदस्य नहीं रहे, क्योंकि कल दोनों को, संगीता शाह जी को और जयप्रकाश यादव जी को, पार्टी विरोधी गतिविधियों के कारण उनको पार्टी से निकाल दिया गया है। ऐसा मुझे अभी भी जिला अध्यक्ष विजेश पुष्पुरिया जी ने जानकारी दी है।
तो ये थे रिकेश सेन जो वैशाली नगर विधानसभा में अपनी जीत को लेकर आश्वस्त है। इनका कहना है कि इक्यावन हजार मतों से इस बार वह वैशाली नगर विधानसभा में जीत दर्ज करेंगे। Dilip Sharma, ABP news, Durg, Chhattisgarh.